हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अग्निवीर के इस सीरीज़ में। दोस्तों, इस सीरीज़ में मैं कंप्लीट डिटेल में बताऊंगा इस स्कीम के बारे में जो Agniveer scheme लॉन्च हुई है। इसके जो तीनों फॉर्मेट है, इंडियन नेवी के लिए, एयरफोर्स के लिए और इंडियन आर्मी के लिए, इन तीनों ही फॉर्मेट के जो Agniveer scheme में सिलेक्शन होना है इन तीन फॉर्मेट में, इन तीनों फॉर्मेट के बारे में कॉम्प्रिहेंसिव डिटेल में बताऊंगा। आपके जितने भी डाउट्स है वो सभी चीज़ क्लियर करूंगा। लाइक जैसे अभी सिंपल डाउट बच्चों के मन में ये है कि इसका प्रोसेस क्या होगा सिलेक्शन का, एग्जाम कैसे होगा, एग्जाम का पैटर्न क्या होगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, और जो नए नए मतलब गवर्नमेंट के तरफ से अभी अनाउंसमेंट हुए हैं, स्कीम में कुछ बदलाव किया गया है कि जो दसवीं के बच्चे मतलब इसमें सिलेक्शन लेंगे तो उनका बारहवीं का सर्टिफिकेट कैसे बनेगा, या जिनकी अभी ग्रेजुएशन चल रही है उनका ग्रेजुएशन कैसे कंप्लीट होगा। मतलब जितनी भी डिटेल्स है एकदम स्क्रैच से लेकर अग्निवीर स्कीम से रिलेटेड तीनों ही फॉर्मेट के लिए इस सीरीज में आपको कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से बताऊंगा एकदम डिटेल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको जो एयरफोर्स का अग्निवीर का फॉर्मेट है, मतलब एयरफोर्स के लिए जो सिलेक्शन होने वाला है Agniveer scheme के तहत, उसके बारे में आपको थोड़ा डिटेल में बताऊंगा और मतलब ब्रीफ में एक आइडिया दूंगा कि ये एयरफोर्स का फॉर्मेट है कैसा, क्योंकि अभी बच्चों के मन में बहुत सारे मिथ्स और बहुत सारे मतलब उनके दिमाग में कंफ्यूजन क्रिएट हो चुका है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मतलब फेक न्यूज़ जनरेट हो चुकी है सोशल मीडिया पे और मतलब बहुत सारे दूसरे प्लेटफॉर्म्स पे, जिसके थ्रू बच्चे ये तक मतलब अटकलें लगा रहे हैं कि अरे यार ये तो खुली भर्ती है, ऐसी ही मतलब बस फॉर्म भरना है और सिलेक्शन हो जाएगा। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब इसका एक पूरा प्रोसेस है, इसमें आपसे एग्ज़ाम लिया जाएगा और एयरफोर्स में तो मतलब दो फॉर्मेट है, क्या कहते हैं कि दो दो फेज़ में आपसे एग्ज़ाम लेंगे वो, दो क्या कहते हैं कि दो फेज़ में एग्ज़ाम लेने के बाद आपका क्या कहते हैं मेडिकल टेस्ट और जो फिजिकल टेस्ट है, मतलब फिजिकल एज सच कुछ नहीं है वो, हाँ उसमें सिर्फ एयरफोर्स में मेडिकल टेस्ट है, लेकिन लेकिन आपको जैसा पता होगा कि इंडियन आर्मी में तो आपको फिजिकल भी देना पड़ेगा। तो मैं अभी सिर्फ यहाँ एयरफोर्स के बारे में थोड़ा बताऊंगा और आने वाली दूसरी वीडियोज़ में मैं तीनों ही फॉर्मेट के बारे में डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले इंडियन आर्मी का मतलब यहाँ पर सिलेक्शन के लिए अनाउंसमेंट हुआ था, फिर उसके बाद एयरफोर्स का हुआ और फिर उसके बाद नेवी का हुआ है। तो मैं यहाँ पर एयरफोर्स के बारे में पहले इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा ईजी है, ठीक है। इसमें ज़्यादा डिटेल्स नहीं है, इसमें ज़्यादा मतलब बारीकियों से नहीं घुसना है, क्योंकि इसमें ऊपर ऊपर से मोटा मोटा बताया गया है और जिसके थ्रू कोई भी इजीली समझ लेगा। सबसे पहले तो जानते हैं कि रजिस्ट्रेशन कब शुरू होगा। तो रजिस्ट्रेशन दोस्तों इसका 24 जून, आज 21 तारीख है, 24 जून से इसका रजिस्ट्रेशन शुरू होगा और 5 जुलाई को रजिस्ट्रेशन मतलब क्लोज हो जाएगा, ठीक है, शाम 5 बजे। अब देखिए रजिस्ट्रेशन में क्या फ़र्क है और दूसरा एक यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, online application में क्या फ़र्क है। आप रजिस्ट्रेशन का मतलब है सिंपल एक अकाउंट बनाओगे अग्निवीर अग्निवायु के लिए, ठीक है, इसका पूरा नाम है Agniveer वायु, ठीक है। इंडियन एयरफोर्स का जो अग्निवीर का स्कीम का फॉर्मेट है उसका नाम है अग्निवायु, Agniveer वायु, ठीक है।
तो इसमें क्या है कि आप एक सिंपल अपना अकाउंट बनाओगे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के थ्रू, फिर जो इसका एप्लीकेशन है, मतलब फॉर्मल एप्लीकेशन जिसके तहत आपको सभी अपनी कंप्लीट डिटेल, आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड करने होंगे, वो कब से करने हैं? 24 जुलाई 2022 से शुरू होगा, ठीक है। सिलेक्शन टेस्ट, मतलब सिलेक्शन टेस्ट के लिए जो एप्लीकेशन है ना वो 24 जुलाई से शुरू होगा। तो अभी टाइम है, आप पूरा अपना डिसाइड कर सकते हैं कि आपको ज्वाइन करना है या नहीं, ठीक है। तो कंफ्यूजन ये क्लियर हो गया कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब शुरू होगा और online application कब शुरू होगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन इसी 24 जून से शुरू होगा और 5 जुलाई को जाकर क्लोज हो जाएगा। लेकिन जो online application है, ठीक है, वो शुरू होगा 24 जुलाई से। तो एक चीज़ क्लियर हो गई। अब दूसरा ये देखते हैं दोस्तों कि मतलब इसमें बहुत सारे बच्चे, जैसा कि मैंने बताया कि अब ये सोच रहे हैं कि यार इसमें भर्ती होते ही सीधा हम फाइटर जेट उड़ाने लगेंगे। तो नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं होगा, आप फाइटर जेट नहीं उड़ाओगे मतलब सीधा जाकर। इसमें इन्होंने ये बताया है कि ये जो भी ठीक समझते हैं, जिस भी मतलब ए, क्या कहते हैं कि मतलब पोस्ट के लिए आपको फिट समझते हैं, काम के लिए फिट समझते हैं, वो काम आपसे करवाएंगे। मतलब डायरेक्ट आपसे फाइटर जेट ऐसा कुछ ट्रेनिंग नहीं दिया जाएगा, डायरेक्ट नेविगेटर या फिर कुछ ऐसा पायलट नहीं बनाया जाएगा। देखिए यहाँ पर क्लियरली इन्होंने लिखा हुआ है, मतलब मोटे मोटे अक्षरों में और ब्रैकेट में करके, the selection test is not for selection as commissioned officer pilot navigators, ठीक है। तो जो Agniveer वायु एयरफोर्स के लिए सिलेक्शन हो रहा है Agniveer scheme के तहत, उसमें जो मतलब बच्चे सेलेक्ट होंगे वो ना ही ऑफिसर बनेंगे, ना ही पायलट बनेंगे, ना ही नेविगेटर बनेंगे। इन्होंने क्लियरली बता रखा है, ठीक है। तो आपको ये नहीं पहले ही मन में रखना है कि अरे यार अब तो चल के बस फाइटर जेट उड़ाना, नहीं, इन्होंने क्लियरली बताया जो ये लोग ठीक समझते हैं वो आपको पोस्ट दी जाएगी, ठीक है, वो आपसे काम करवाया जाएगा। तो ये चीज़ क्लियर हो गया कि वहाँ पर मतलब सिलेक्शन होने के बाद क्या होगा, ठीक है। और ये भी क्लियर हो गया कि मैं क्या कहते हैं कि एप्लीकेशन कब से शुरू होगा। अब मतलब यहाँ पर थोड़ा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, मतलब एजुकेशनल बैकग्राउंड, एजुकेशनल आपसे क्या मांगा जाएगा। तो इसमें देखिए टेंथ क्लास का भी सर्टिफिकेट पासिंग होगा तो चलेगा, टेन प्लस टू का भी होगा तो चले चलेगा, ठीक है। इसमें यहाँ डिप्लोमा भी है तो चलेगा, ठीक है। नॉन वोकेशनल कोर्स भी कर रखा है आपने इंग्लिश, फिजिक्स, मैथमेटिक्स से, तो वो भी चलेगा, ठीक है। बट मैं आपको ये बता रहा हूँ कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर मैं कंप्लीट डिटेल में वीडियो बनाऊंगा, मैं सभी टॉपिक्स पे बनाऊंगा, लेकिन अभी आपको बस यहाँ पर ब्रीफ में आइडिया दे रहा हूँ कि होगा क्या। देखिए यहाँ फेज वन में आपसे ऑनलाइन क्या कहते हैं टेस्ट लिया जाएगा। जो कैंडिडेट फेज वन में सेलेक्ट हो जाएंगे वो फेज टू के लिए बुलाए जाएंगे, ठीक है।
फेज टू में देखिए क्या लिखा हुआ है, फेज टू का यहाँ पर थोड़ा पढ़कर बताता हूँ। Soon after the declaration of result of phase one online test, a cut off will be applied based on the marks scored by the candidate in the phase one test and shortlisted candidate will be sent a new admit card on their registered email ID for phase second test as designated ASC। ठीक है, this admit card for the phase second exam can also be downloaded online under, ये लिंक दिया हुआ है वो हम ज़्यादा नहीं देखेंगे, बस यहाँ पर देखेंगे कि ये बताना चाहते हैं कि जो आपका सिलेक्शन का प्रोसेस होगा वो होगा मतलब दो फेज में। ठीक है, तो क्लियर हो गया कि यहाँ पर मतलब आपका सिलेक्शन क्या कहते हैं कि कितने फेज में होगा। यहाँ पर कुछ जनरल रूल दिए गए हैं, वो भी थोड़ा मैं आपको पढ़कर बता देता हूँ कि अगर आप कोई डुप्लीकेट, इनकम्प्लीट और या फिर कोई ऐसा मतलब फोर्ज एप्लीकेशन भरते हो तो आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ठीक है, उसके बाद आपसे मतलब दोबारा एप्लीकेशन ये लोग नहीं लेंगे। ठीक है, ये ई पॉइंट में क्या लिखा हुआ है ये पढ़कर बताता हूँ आपको। Candidate should be prepare to stay for the entire duration of the test under their own arrangement, no T A D A shall be admissible. देखिए जितना भी आपका टेस्ट होगा, चाहे वो फेज़ वन का, फेज़ टू का या फिर आपका जो मेडिकल टेस्ट होगा, उसमें जितने भी खर्चे हैं आपको खुद ही आपको उठाने पड़ेंगे। मतलब इंडियन एयरफोर्स या डिफेंस मिनिस्ट्री कोई भी आपका खर्चा नहीं उठाएगी। ठीक है, तो यहाँ इन्होंने क्लियरली बोल, बोला हुआ है। तो ये सभी चीज़ें थोड़ी जाननी ज़रूरी है। ठीक है, बाकी यहाँ पर देखिए इसके ऊपर भी मतलब कि आपको बेनिफिट्स क्या मिलेंगे, कितनी सैलरी होगी, इन हैंड कितना मिलेगा, और मतलब आपके रिटायरमेंट जो चार साल का रिटायरमेंट है उसके बाद क्या मिलेगा, आपका एजुकेशन का क्या रहेगा। मतलब अभी देखिए क्लियरिटी आई नहीं है एजुकेशन को लेकर, क्योंकि टेंथ क्लास में है तो एन आई ओ एस ने बोला है कि ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट देगा, लेकिन किस तरीके से देगा अभी इसके ऊपर क्लियरिटी नहीं है। अभी बहुत ही ज़्यादा मतलब मामला उलझा हुआ है। उलझा इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि आप देख सकते हैं कि अभी जैसे जैसे मतलब जो प्रोटेस्ट है वो इंटेंसिफाई हो रहा है, बढ़ रहा है, वैसे वैसे गवर्नमेंट के तरफ से बहुत सारे मतलब नई नई चीज़ें ऐड ऑन होती जा रही हैं, जुड़ती जा रही हैं। तो अभी मैं कंप्लीट डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास वालों के लिए जो ग्रेजुएशन परस्यू कर रहे हैं या ग्रेजुएशन परस्यू करने वाले हैं उनके लिए ऐसा बताया जा रहा है कि इग्नू के तरफ से कोई मतलब सर्टिफिकेट दिया जाएगा, कुछ मतलब उनके फिफ्टी परसेंट क्रेडिट पहले से ही उनको दिए जाएंगे और फिफ्टी परसेंट पढ़ना होगा डिग्री के लिए। और फिर कुछ वोकेशनल और स्किल्ड जो ट्रेनिंग होते हैं कोर्सेस उसमें भी इनरोल करने के लिए बता रहे हैं कुछ, या फिर जैसे कोई अपना बिजनेस शुरू करना चाहता है उसके लिए लोन के लिए बता रहे हैं। तो अभी बहुत सारी चीज़ें अभी मतलब फैली हुई है, तो अभी एक दो दिन में सिमट जाएंगी जब मैं आपको कंप्लीट डिटेल में बना बताऊंगा कि ये क्या है, कैसे कैसे इसको चूज़ करना है, अग्निवीर मतलब जो स्कीम है इसको चूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, मतलब किसको चूज़ करना चाहिए और किसको नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो ऐसा भी मैं मतलब कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से आपको बताऊंगा, बस आप बने रहिए। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, हमारे सीरीज को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.